हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं company law. Company law के अंदर एक lecture पहले मैंने अपलोड कर दिया है। आज का lecture नंबर company law का सेकंड है। फर्स्ट lecture के अंदर हमने ओवरऑल समझा था कि company है क्या। आज के lecture के अंदर हम companies act 2013 और company law का पूरा स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करेंगे, है ना। कहीं पर भी जाना हो किसी दूसरी सिटी या किसी दूसरे शहर या किसी दूसरे राज्य या किसी दूसरे देश, तो वहाँ के बारे में पहले जानकारी तो होनी चाहिए, है ना। एक बार गूगल मैप पे देख तो लेंगे ना भैया। ओके, तो स्ट्रक्चर बहुत ज़रूरी है। अगर स्ट्रक्चर पता होता है ना तो फिर उसके अंदर चीज़ों को समझना बहुत आसान हो जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट lecture है। lecture नंबर जो फर्स्ट था और आज का सेकंड है, इन दोनों के पीडीएफ आपको कहाँ मिलेंगे वो मैं बता दूंगा। फर्स्ट lecture के एंड में बताना भूल गया था। ओके, तो आप बने रहिए साथ में। companies act 2013, अगर आपको company law पढ़ना है तो company law यही है, companies act 2013, और company law का आज का है lecture नंबर सेकंड। तो आपको सबसे पहले company law के अंदर देखना पड़ेगा कि उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। तो company law के अंदर मेन companies act 2013 के अंदर टोटल उनतीस चैप्टर दे रखे हैं, 29 चैप्टर्स हैं। कितने चैप्टर हैं? 29। ओके, ठीक। और टोटल सेक्शंस कितने हैं, धाराएं कितनी है टोटल? धाराएं 470। और अध्याय कितने हैं? हिंदी में भी साथ साथ में बताऊंगा, बहुत सारे बच्चे हिंदी मीडियम के भी होते हैं। 29। टोटल 7 शेड्यूल्स हैं। अनुसूचियां कितनी है? अनुसूचियां मतलब शेड्यूल्स, अनुसूचियों का मतलब क्या होता है? शेड्यूल्स। तो शेड्यूल्स यानी कि अनुसूचियां, वो कितनी है? अनुसूचियां हैं टोटल 7। ओके, तो अपन जैसे ही company law आगे पढ़ेंगे ना तो कई बार schedule number first, schedule number second, schedule number third, fourth, fifth, six, seventh का रेफरेंस देखने को मिलता है, लेकिन हमें यही पता नहीं होता कि शेड्यूल्स है क्या, कितने शेड्यूल्स हैं, तो फिर बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। तो पहले ही बता देते हैं भी company act, companies act 2013, company अधिनियम 2013 के अंदर टोटल 7 शेड्यूल्स हैं। तो देखिए यहां पर ये है 7 शेड्यूल्स। ये जो शेड्यूल्स हैं 7, इसके अंदर एक शेड्यूल ऐसा है जो आपने पहले पढ़ रखा है companies act, companies अकाउंट के अंदर, कंपनियों के जो लेखा लेखे करते हैं उसके अंदर आपने पढ़ रखा होता है, ठीक है। वो कौन सा है वो देखिए यहाँ पर, वो है ये शेड्यूल नंबर थर्ड, अनुसूची नंबर 3 आपने जरूर पढ़ रखा होगा, format of balance sheet and P and L. चाहे क्लास ट्वेल्थ के अंदर जब company अकाउंट पढ़ा था या और भी कभी आपने पढ़ा हो तो ये जरूर पढ़ा होगा कि जो कंपनीज का पीएनएल और बैलेंस शीट है उसका फॉर्मेट है ना, उसका प्रारूप कहाँ दे रखा है, शेड्यूल थर्ड। इसके पार्ट नंबर ए और part number B, part number A में बैलेंस शीट का फॉर्मेट दे रखा है और पार्ट नंबर बी के अंदर स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का फॉर्मेट दे रखा है ना, तो वो यहाँ है। ओके, ऐसे कैसे टोटल कितने शेड्यूल्स हैं? सेवंथ शेड्यूल्स हैं, सेवन।
तो अब कौन कौन से हैं? तो सबसे फर्स्ट शेड्यूल जो है वो एमओए और एओए के बारे में है, इसलिए मैंने फर्स्ट लेक्चर में एमओए और एओए के बारे में थोड़ा बताया था, इसीलिए आप फर्स्ट लेक्चर जरूर देखिए अगर आपने नहीं देखा है तो। एमओए में मतलब मेमोरेंडम ऑफ आर्टिकल और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, ठीक है। हाँ, तो ये जो है मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, यानी कि पार्षद सीमा नियम और पार्षद अंतर नियम, इनका पूरा फॉर्मेट और ये क्या वगैरह है उसके ऊपर फुल डिटेल में दे रखा है शेड्यूल नंबर फर्स्ट के अंदर। शेड्यूल नंबर सेकंड जो है वो यूजफुल लाइफ ऑफ एसेट्स यानी कि डेप्रिसिएशन के बारे में है पूरा का पूरा। शेड्यूल नंबर थर्ड जो है वो फॉर्मेट है बैलेंस शीट का और पीएनएल का। शेड्यूल नंबर फोर्थ जो है वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, डायरेक्टर बताया था ना, निर्देशक जो company को चलाते हैं, है ना, तो वो जो डायरेक्टर हैं उनके कोड, एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर आता है। आगे हम पढ़ेंगे यहाँ सेक्शंस के अंदर कि डायरेक्टर्स के भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, कितने डायरेक्टर्स हो सकते हैं, तो वहां पर एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर आता है, उसका कोड यहाँ दे रखा है शेड्यूल नंबर फोर के अंदर। शेड्यूल नंबर फिफ्थ में दे रखा है appointment and remuneration of managerial person, जितने भी डायरेक्टर्स हैं या मैनेजरियल पर्सन है उनका रेम्यूनेशन कितना होगा, उनका अपॉइंटमेंट यानी कि उनकी नियुक्तिकरण कितनी कर, नियुक्तिकरण कैसे करना है, उनका पारिश्रमिक क्या होगा, वो शेड्यूल नंबर फिफ्थ के अंदर दे रखा है। शेड्यूल नंबर सिक्स जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स के ऊपर है। इसमें इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स क्या होती हैं आ, उनके बारे में यहाँ पर डिटेल में दिया हुआ है। और शेड्यूल नंबर सेवन्थ है C S R, corporate social responsibility की जो एक्टिविटीज हर company को करनी होती है उसके ऊपर ये शेड्यूल नंबर सेवन्थ है। तो सात शेड्यूल है, आप इन सेवन शेड्यूल्स के नाम याद कर लीजिए, रट लीजिए, बहुत जरूरी है, क्योंकि आगे पढ़ेंगे तो सीधा रेफरेंस जाएगा, शेड्यूल इस हिसाब से, शेड्यूल उस हिसाब से। सेवन्थ ही तो शेड्यूल है, याद कर लीजिए, ठीक है। जब इन शेड्यूल्स को पढ़ेंगे तो ये समझ में भी अच्छे से आ जाएंगे, इनका रेफरेंस भी आपको पता रहेगा। तो ये सेवन शेड्यूल्स के नेम आपको याद रख लेने हैं। अगर कंपनीज, company law को बहुत अच्छे से आप पढ़ना चाहते हैं और बिना ज़्यादा रटे समझना चाहते हैं तो एक बार तो ये सात शेड्यूल आप, इन सात शेड्यूल के नाम आपको रटने पड़ेंगे। उसके बाद इनके अंदर रटने की जरूरत नहीं है, वो हम explain करेंगे अच्छे से। अब बात करें टोटल चैप्टर्स कितने हैं, 29 चैप्टर हैं इस companies act के अंदर, और उन टोटल चैप्टर्स के अंदर दे रखी है सेक्शंस यानी कि धाराएं, वो कितनी है, 470 धाराएं हैं। और धाराएं जो है बिल्कुल चैप्टर वाइज एकदम सीरीज से दे रखी है। अब 470 में से कुछ ओमिटेड भी है, उसको भी मैंने इंक्लूड करा है, ठीक है। तो सबसे पहले आता है chapter number first. Chapter number first जो है वो किसके ऊपर है, प्रिलिमिनरी है, मतलब प्रारंभिक जो है, कहाँ कहाँ ये companies act अप्लाई होगा, पूरे इंडिया में होगा, कब अप्लाई हुआ, 1 अप्रैल 2014 से अप्लाई हुआ है, अप्लाई हो गया, लागू हो गया, इंप्लीमेंट हो गया है। तो उसके अंदर दो सेक्शन दे रखे हैं, सेक्शन नंबर 1 और सेक्शन नंबर 2। चैप्टर नंबर फर्स्ट के अंदर केवल दो सेक्शन है। चैप्टर नंबर जो सेकंड है वो है इनकॉर्पोरेशन के ऊपर, मतलब किसी भी company का इनकॉर्पोरेशन, रजिस्ट्रेशन, समामिलन कैसे होता है, और इसमें सेक्शन 3 से लगाकर 22 दे रखे। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम सेक्शन नंबर 1 से लगाकर 22 तक में जो मेन मेन सेक्शन है, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनको हम कवर कर, पूरा कवर करेंगे डिटेल के अंदर। ओके, और जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है उसके बारे में थोड़ा बता के ख़त्म कर देंगे, ठीक है। लेकिन है नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम चैप्टर नंबर फर्स्ट और चैप्टर नंबर सेकंड को अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। और उसमें सेक्शन नंबर एक से लगाकर बाईस तक मैं आपको बताऊंगा, और इसमें जो इंपॉर्टेंट होगा उसको डिटेल में करेंगे, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है उसके बारे में थोड़ा बता दूंगा ताकि आपको जानकारी रहे। फिर आता है chapter number third. Chapter number third पता है किसके ऊपर है? प्रोस्पेक्टस। बताया था ना मैंने आपको प्रोस्पेक्टस फर्स्ट लेक्चर के अंदर, हिंदी में प्रविवरण बोलते हैं, या अलॉटमेंट ऑफ सिक्योरिटीज, शेयर्स वगैरह को अलॉट कैसे करते हैं, उसके ऊपर चैप्टर नंबर थर्ड दे रखा है। और उसमें तेईस से लगाकर पैंतीस सेक्शन है, है ना। बाईस तक दो चैप्टर में थे, फिर तेईस से पैंतीस थर्ड चैप्टर में। फिर चैप्टर नंबर फोर्थ है, वो है share capital and debentures. Share capital जैसे ऑथराइज कैपिटल है ना, इशूड कैपिटल वगैरह, शेयर कैपिटल के टाइप्स हो गए, या डिबेंचर्स के बारे में फुल डिटेल दे रखी है चैप्टर नंबर फोर के अंदर, अध्याय नंबर फोर के अंदर। और ये है, इसमें सेक्शन कितने हैं, इसमें सेक्शन है आपके फोर्टी थ्री से सेवेंटी टू तक, फोर्टी थ्री से लगाकर सेवेंटी टू तक जो है यहां पर आपके चैप्टर्स मिलेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब एक इमेज जो है आपके दिमाग के अंदर होनी चाहिए। और ये पीडीएफ मैं आपको भेज दूंगा, आप वहां पर अच्छे से जो है इसको समझना। मैं वही देख रहा था यहाँ थर्टी फाइव कैसे है, यहाँ थर्टी फाइव नहीं है, यहाँ पर है आपके चैप्टर नंबर थर्ड के अंदर सेवेंटी वन तक, सॉरी यहाँ आ जाएंगे आपके, एक सेकेंड बस, ट्वेंटी थ्री से फोर्टी टू तक, बयालीस तक, ओके। फिर आते हैं आपका शेयर कैपिटल 43 से 72 तक। फिर आता है चैप्टर नंबर आपका फाइव, ये है acceptance of deposits by company, इसमें सेक्शन 73 से 76 दे रखे हैं। फिर आता है चैप्टर सिक्स, ये रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस, इसमें 77 से 87 सेक्शंस दे रखे हैं। फिर चैप्टर नंबर सेवन आता है मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन, मैनेजमेंट कैसे करना है, प्रशासन और प्रबंध कैसे करना, उसमें सेक्शन 88 से 122 तक दे रखा है कंपनीज के बारे में। और फिर आता है आपका चैप्टर नंबर एट, इसमें declaration and payment of dividend के बारे में दे रखा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कॉन्सेप्चुअली भी और समझने के लिए भी और लाइफ में काम आने के लिए भी, ठीक है, और एग्जाम में भी। तो 123 से 127 में declaration and payment of dividend दे रखा है। चैप्टर नंबर नाइन जो है अकाउंट्स ऑफ कंपनीज, कोई भी company अपने अकाउंट्स कैसे बनाएगी, तो यहाँ पर schedule number seven, schedule number third का रेफरेंस दिया जाता है। फॉर्मेट तो बैलेंस शीट का और पीएनएल का शेड्यूल नंबर थर्ड में दे रखा है। और उसके अलावा और बहुत सारे सेक्शंस हैं जो आपको ये बताते हैं कि company को कौन-कौन से अपने अकाउंट्स मेंटेन करने हैं। ये सेक्शन 128 से 138, दस सेक्शन है लगभग। चैप्टर नंबर टेन जो है उसमें ऑडिट कैसे करवानी है, सीए आएगा company की ऑडिट करेगा, ऑडिटर्स कौन होंगे, उनका अपॉइंटमेंट कैसे होगा, उनका रेम्यूनेशन क्या होगा, वो सेक्शन नंबर 139 से 144, 48 में दे रखे हैं। फिर चैप्टर नंबर 11 के अंदर appointment and qualification of director, किसी भी डायरेक्टर को अपॉइंट करेंगे तो कैसे करेंगे, नियुक्त कैसे करेंगे, उसका क्वालिफिकेशन क्या होगा, वो सेक्शन नंबर 149 से 172 तक दे रखे हैं। फिर आता है चैप्टर नंबर 12, ये मीटिंग ऑफ बोर्ड और इट्स पावर। देखो दो तरह की मीटिंग होगी किसी भी company में, एक होगी डायरेक्टर्स की, एक होगी शेयर होल्डर्स की। जो डायरेक्टर्स की मीटिंग होती है उसको बोलते हैं बीओडी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग, और जो शेयर होल्डर्स की मीटिंग होती है उसको एजीएम बोलते हैं, एनुअल जनरल मीटिंग। ठीक है, तो यहां पर बात किसकी चल रही है, आ, मीटिंग की, एजीएम की बात नहीं चल रही है, शेयर होल्डर की मीटिंग की बात नहीं चल रही है, यहाँ चल रही है जो बीओडी है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, जिसमें डायरेक्टर होते हैं, उनकी मीटिंग्स कैसे करानी है उसके सेक्शंस, और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं, डायरेक्टर जो होते हैं, उनकी पावर्स क्या होती हैं, वो 173 से 195 तक उसके सेक्शन आपको दे रखे हैं। फिर आता है आपका चैप्टर नंबर 13। चैप्टर नंबर 13 में आपको दे रखा है appointment and remuneration of managerial person. जो मैनेजरियल पर्सन है उनको नियुक्त कैसे करना है और उनका रेम्यूनेशन कैसे होगा, ये 196 से 205 तक दे रखे हैं। चैप्टर नंबर 14 है इंस्पेक्शन, इंक्वायरी एंड इन्वेस्टिगेशन। इसके अंदर किसी भी company की इंस्पेक्शन, जांच पड़ताल हो गई, उसकी इंक्वायरी हो गई, उनका अनुसंधान यानी इन्वेस्टिगेशन हो गया, वो करना होता है, उसके बारे में सेक्शन है 206 से लगाकर दो तक। चैप्टर नंबर 15 है compromise arrangement and amalgamation. Amalgamation आपने नाम सुना ही होगा, उनके सेक्शन तीन सेक्शन है, compromise arrangement and amalgamation, section number 230 से 240। उसके बाद आता है चैप्टर नंबर 16, इसमें दे रखा है प्रिवेंशंस और ऑपोजिशंस एंड मिसमैनेजमेंट, उसके सेक्शन हैं 241 से लगाकर 246 तक। ठीक है, फिर सेक्शन नंबर, चैप्टर नंबर आता है आपका 17। 17 जो चैप्टर है उसमें दे रखा आपको valuation, well valuation of by registered valuer. Registered valuer कौन होता है, वो वैल्यूएशन कैसे करता है, एक ही सेक्शन है दो सौ सैंतालीस इसका नाम है। नेक्स्ट चैप्टर नंबर 18 है removal of names of companies from the registers of company, register of company, register of company के रजिस्टर ऑफ company जो होता है उसमें उसका नाम कैसे company का रिमूव किया जाता है, उसके ऊपर सेक्शन है 248 से दो सौ बावन। चैप्टर नंबर 19 है revival and rehabilitation of sick company. Sick company के ऊपर है, सिक company वो company होती है जो अभी बर्बादी के कुछ कगार पर होती है, सिक company छोट ऐसा है इसका प्रोविजंस, वो हम दो सौ तिरपन से 269 पे कर, आ, करते हैं। ठीक है, उसके ऊपर होता है नेक्स्ट चैप्टर नंबर आपका 20, ये है वाइंडिंग अप के ऊपर, समापन। सबसे बड़ा ये चैप्टर है, 270 से लगाकर 365 इसमें सेक्शंस दे रखे हैं और इसमें चार पार्ट के अंदर उसको डिवाइड किया गया है कि कोई भी company का वाइंडिंग अप कैसे होता है, समापन कैसे होता है। चैप्टर नंबर 21 है companies authorise to registered under this act, तीन सौ छियासठ से तीन सौ अठहत्तर तक दे रखा है। चैप्टर नंबर 22 के अंदर कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, अगर भारत से बाहर कोई company इनकॉर्पोरेटेड हुई है यानी कि उसका समामेलन हुआ है, तो उसके ऊपर सेक्शन 379 से तीन सौ तेरह, थ्री नाइनटी थ्री नाइन थ्री तक दे रखे हैं। फिर आता है चैप्टर नंबर 23, ये गवर्नमेंट कंपनीज के ऊपर होता है। इसमें three nine, three hundred ninety four से लगाकर थ्री हंड्रेड नाइन्टी फाइव, तीन सौ चौरानवे से तीन सौ पंचानवे, तीन सेक्शन है लगभग, दो सेक्शन है ना, चौरानवे पंचानवे, दो सेक्शन है। ये दो सेक्शन गवर्नमेंट कंपनीज के बारे में। चैप्टर नंबर 24 है registered offices and fee, registered offices and registration offices and fee, ये है 396 से 404। फिर है चैप्टर नंबर 25, ये है companies to furnish information of statistics, ये है, इस पे एक ही सेक्शन है 405। फिर है चैप्टर नंबर 26 निधिज के ऊपर है, इसमें एक ही सेक्शन है, सेक्शन नंबर 406, 466। फिर तीन है और चैप्टर आपके, चैप्टर नंबर 27 है national companies law tribunal and appellate tribunal, मतलब कंपनीज के जो झगड़े वगैरह होते हैं वो कहाँ निपटाए जाएंगे, कौन से ट्रिब्यूनल हैं, तो ये है 407 से 434, थोड़ा बड़ा चैप्टर है। फिर चैप्टर नंबर 28 है स्पेशल कोर्ट कौन से होते हैं वो दे रखे हैं इसके अंदर, और चैप्टर नंबर 29 के अंदर मिसलेनियस जो सेक्शन है वो दे रखे हैं 447 से 470। और इस तरीके से आपके ये सारे के सारे जो चैप्टर्स है वो कंप्लीट होते हैं। तो ओवरऑल पूरा ये स्ट्रक्चर है। अब हम इनको है ना ऐसे ही अंधाधुन नहीं पढ़ेंगे, है ना, एक्ट के हिसाब से इसको समझने की कोशिश करेंगे, सेक्शंस वाइज पढ़ने की कोशिश करेंगे, और जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं उनके डिटेल में हम सेक्शंस को पढ़ेंगे, और जो सेक्शंस इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, तो उनको हम थोड़ा बहुत उसके बारे में जानकारी जरूर हासिल करेंगे। तो company अकाउंट्स वास्तव में आपका सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पास होने के लिए नहीं पढ़ाया जाएगा, नॉलेज के हिसाब से भी पढ़ाया जाएगा। तो एग्जाम नॉलेज के लिए पढ़ते हैं तो एग्जाम में नंबर अपने आप ही आ जाते हैं, ठीक है। तो ये है पूरा companies act 2013, टोटल चैप्टर 29, उसके अंदर टोटल सेक्शन 417, शेड्यूल कितने हैं 7। कल से स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर फर्स्ट और सेकंड के बारे में बता दूंगा, यानी कि सेक्शन नंबर 1 से लगाकर 22 तक। ओके, आप आ, को ये पीडीएफ कहाँ मिलेंगे वो भी बता देता हूँ। आ, इसके लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम मैं आपको बता देता हूँ, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल का नाम है CWG for BCom, ठीक है। लगभग इसके ऊपर ऐसे एक दो चैनल और भी लोगों ने बना रखे हैं, वो अपने ऑफिशियल चैनल नहीं है। CWG for BCom जो चैनल है उस पर लगभग 8000 प्लस जो है आपको मिलेंगे यहाँ पर फॉलोअर्स, या टेलीग्राम पे क्या होते हैं, फॉलोअर्स होते हैं, क्या होते हैं, वो मिल जाएंगे आपको। ओके, और या फिर हम इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक प्रोवाइड करा देंगे, तो वहां पर आपको इसके पीडीएफ मिल जाएंगे, ठीक है। और जो पीडीएफ मिलेंगे ना वो जिस दिन ये लेक्चर अपलोड हो रहा है उसके एक दो दिन बाद में आपको मिलेंगे, ठीक है। ओके, सो आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Like, share, subscribe and comment, support कीजिए, लेक्चर्स आते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.